नमस्कार मैं पूजा वशिष्ट बोल्सकाई के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत करती हूँ राजस्थान अपनी धनी विरासत और अपनी अलग संस्कृति के लिए जाना जाता है यहां की आर्ट और कल्चर दुनिया भर के लोगों को भाते हैं यहां का रॉयल इतिहास राजा महराजाओं की शोरगा था और विशाल भव्यराजमहल यहां की पहचान है आज भी उन राजा महराजाओं के वर्तमान पीडी उनके विरासत को संभार रही है जोदपुर में एक ऐसा ही परिवार है जो क्रिस्टल बैंगल्स यानि की काच की चूडियां बनाने के लिए फेमस है इनका परिवार पिछले डेड़ सो सालों से यह काम कर रहा है राजस्तान में बीबाजी बैंगल्स के नाम से मशूर ये शौप दुनिया भर के लगबग हर जगा पर चूडियों की सप्लाई करता है इतना ही नहीं जोदपुर की ये चूडियां व्यापारी अंबानी परिवार तक को सप्लाई हो चुकी है इसके अलावा इनके ग्राहक कबीर बेदी और जूही चावला जैसे बड़े कलाकार भी है जी हाँ जैसा कि हम सब जानते हैं कि मुकेश अम्मानी की बेटी ईशा अम्मानी की शादी जल्द ही होने जा रही है और अब ऐसे में इस बात का खुलासा भी हो गया है कि अम्मानी परिवार अपनी चूडियों की शौपिंग जोधपुर की इसी दुकान से करता है ये दुकान कोई छोटी मुटी दुकान नहीं है बलकि इस दुकान के बड़े बड़े सेलेबरिटीज भी ग्राहक है ये दुकान तकरीबन डेड़ सो साल पुरानी है और अपने काम की वज़े से ही जानी जाती है वतवान पीडी में अब्दुल सतार इस शौप को चला रहे है अब्दुल ने बताया कि मेरी दादी जी जिनने सब बीबी जी कहकर बुलाते थे वो यहां के राजा महराजाओं और राणियों के यहां चूडी पहनाने जाया करती थी वहीं से हमारे बिजनस की शुरुवात हुई और आज तक ये पीडी उसी काम को कर रही है पहले ये परिवार अपने चूडियां राणी महराणियों को सप्लाई करता था लेकिन आप देश के बड़े बड़े सेलिबरिटी इस दुकान से चूडियां लेने आते हैं वहीं आम लोगों को भी ये दुकान बेहत पसंद है और वो कुछ स्पेशल डिजाइन की काच की चूडियों को इसी दुकान से लेना पसंद करते हैं अब्दुल ने बताया कि जब बीबी जी बूड़ी हुई और अपने व्यापार को चलाने में सक्षम नहीं रही तो मेरे पिता ने इस व्यापार को करना शुरू किया वो साइकल पर चूडियां लेकर बेचने लगे मैंने भी साइकल पर चूडियां बेचने का काम शुरू किया लेकिन अब मैंने अपने खुद की दुकान स्थापित कर ली है यहां शुरुवात में यह परिवार साइकल पर अपनी चूडियां बेचता था लेकिन जैसे जैसे काम आगे बढ़ता गया इस परिवार ने अपनी खुद की एक दुकान खरीद ली जो कि आज पूरे देश में प्रचलित है बीबाजी शॉप की शुरुवात 1970 में हुई यहाँ क्रिस्टल्स यानि की काच की चूडियां बनाई और बेची जाती है जो आज कल काफी फेमस है इस शॉप पर इनेमन, स्टोन जड़े, कीच की कटिंग वाली चूडियों सहेत हर प्रकार के डिजाइन वाली चूडियां मिलती है जी हाँ काच में चाय कैसी भी डिजाइन हो आपको हर प्रकार के चूडियी इस दुकान पर मिल जाएगी ये शॉप जोदपुर के सबसे वियस्त इलाके में इस्तेत है फिलाल इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही अने जानकारियों के लिए देखते रहे हमारा चानल